अगर आप लोगों ने भी अपने घर पर तोरई के पौधे लगाए हुए हैं और आपके तोरई के पौधे पर जो है फल फूल नहीं आते हैं या फिर फल आते तो हैं पर काले पड़कर झड़ जाते हैं। चलिए दोस्तों, सभी चीज़ों के बारे में जान लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे तोरई के पौधे पर काफ़ी ज़्यादा फल आए हुए हैं। अगर आप लोग भी चाहते हैं इसी प्रकार ज़्यादा से ज़्यादा फल लेना तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखना। तो जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, यहाँ पर भी तोरई के पौधे की अच्छी तरीक़ा से ग्रोथ चल रही है, यानी कि जो पत्ते हैं उन्हीं में से छोटे-छोटे फल बनना शुरू हो चुके हैं। तो चलिए और भी इस तोरई के पौधे पर मैं बताना चाहता हूँ कि आगे भी फल लगे हुए हैं, पत्ते पत्ते पर फल आए हुए हैं और काफ़ी तरह अच्छी तरह से ग्रोथ चलने लगी है और फल भी आगे लगे हुए हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर बड़े-बड़े फल लगे हुए हैं और यहाँ पर देख हार्वेस्ट करने लायक फल लगे हुए हैं। जैसा कि यहाँ पर भी देख सकते हैं किस प्रकार फल लगे हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर जान लेते हैं तोरई के पौधे की केयर के बारे में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं तोरई के पौधे की केयर किस प्रकार करनी चाहिए। और यहाँ पर देख सकते हैं आप, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार फूल आए हुए हैं, किस प्रकार इस पौधे की ग्रोथ चल रही है और किस प्रकार सुहाना लग रहा है। और यहाँ पर काफ़ी कली आई हुई है और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर तोरई के पौधे पर जो छोटी-छोटी कली आई हुई है और यहाँ पर तोरई के पौधे पर फल लगा हुआ है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप, काफ़ी बड़ा फल लगा हुआ है और काफ़ी अच्छी तरीक़े से ग्रोथ चल रही है। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हम पौधे की रूट्सों की ओर। जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, अब हम आ चुके हैं पौधे की रूट्सों की ओर। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं पौधे की केयर के बारे में, किस प्रकार केयर करनी चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले 10 से 15 दिन के बाद गुड़ाई कर देनी चाहिए। गुड़ाई करने के साथ-साथ वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद लगा देनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले तोरई के पौधे की गुड़ाई कर लेते हैं। तो दोस्तों, गुड़ाई करते समय एक विशेष चीज़ का ध्यान रखना है, आपको ज़्यादा गहरी गुड़ाई नहीं करनी है। तो आपको ज़्यादा गहरी गुड़ाई करनी नहीं है। अगर आप गहरी गुड़ाई करते हैं तो रूट्स कर सकती हैं और आपका पौधा सूख सकता है। तो चलिए जान लेते हैं फर्टिलाइज़र के बारे में। तो जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, हमने छाछ ली हुई है।
कई जगह इसे मठा भी बोल देते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर छाछ को 200 सौ लिया हुआ है और साथ साथ हमने यहाँ पर दूसरे बर्तन में एक लीटर पानी लिया हुआ है और इसमें हम छाछ को मिला देंगे। तो चलिए दोस्तों अब हम इसे पौधे में यूज कर लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप सामने देख सकते हैं, हम छाछ को पौधे में यूज कर रहे हैं।
तो जैसा कि दोस्तों आप सामने देख सकते हैं, तोरई के पौधे में इस छाछ को हमने चारों तरफ डालकर तैयार कर दिया है। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you.